तो हाय गाइस, कैसे हो आप सभी? होपफुली सब बढ़िया हो गए। आज वीडियो के अंदर मैं आप लोग को बताने वाला हूँ कैसे आप लोग बना सकते हो डायनामो गेमिंग की तरह इस तरीके का थंबनेल। तो वीडियो को एंड तक देखना, जो भी ऐप्स और जो भी जो बैकग्राउंड्स और पीएनजीज यूज़ हुई हैं सब तुम लोग को डिस्क्रिप्शन में एक पैक है उसके अंदर मिल जाएंगी। अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप लोग को अपने PixelLab के अंदर आ जाना है और अपना टेक्स्ट ले लेना है। तो डायनामो गेमिंग इज़ लाइव हमने लिया है। आप पैडिंग कर लेनी है इसकी और आपको जो पैक है उसके अंदर दो फॉन्ट्स मिल जाएंगे, Pubg फॉन्ट और बिली ओहियो फॉन्ट। तो सबसे पहले जो डायनामो गेमिंग हमने लिखा है उसके लिए हम Pubg फॉन्ट यूज़ करेंगे और जो इज़ लाइव हमने लिखा है उसके लिए जो फॉन्ट हम यूज़ करेंगे वो है बिली ओहियो। तो दोनों फॉन्ट्स तुम लोग को डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएंगे। अब यहाँ पर सबसे पहले मैं इसको सेट कर लेता हूँ। अब यहाँ पर सेट हो चुका है तो बिली ओहियो ओके। तो अब इसको एडजस्ट करना है, बैकग्राउंड ट्रांसपेरेंट करके अल्ट्रा पे इसको सेव कर लेना है और फिर आ जाना है अपने PsCC के अंदर। PsCC के अंदर 1920 बाई 1080 का ब्लैंक प्रोजेक्ट ले लेना है और इसके बाद यहाँ पर डिस्क्रिप्शन के अंदर जो पैक में एक बैकग्राउंड है तो उसको यूज़ करना है आप सबसे पहले। तो वहाँ पे मैं पहले पैक ढूंढ लेता हूँ, ये रहा। तो यहाँ पर सबसे पहले ये जो बैकग्राउंड है ये मैं यूज़ कर रहा हूँ, तो इसको सबसे पहले ऐड कर लेते हैं यहाँ पर और ये ऐड हो गया। अब यहाँ पर क्या करना है कि डिस्क्रिप्शन के अंदर कुछ पैक है जिसके अंदर कुछ पार्टिकल्स हैं, तो उसको इस तरीके से एडजस्ट कर लेना है। अब यहाँ पे इसको ऐड करने के बाद लीनियर डॉज ऐड करना है और इसकी ओपेसिटी 20% कर देनी है। इसके बाद क्या करना है कि तुम लोग को आ जाना है अपने एक एम्प्टी लेयर ले लेनी है। तो यहाँ पर सबसे पहले तुम लोग देख लो कि यहाँ पे पार्टिकल से कैसा इफेक्ट आया है। तो यहाँ पे अब एम्प्टी लेयर ले लेनी है। तो यहाँ पर मैंने एम्प्टी लेयर ले ली है और यहाँ पर अब इसके अंदर हमें ग्रेडियंट देंगे। तो यहाँ पे ये मैंने ऑलरेडी सेलेक्ट कर लिया था, तो अब यहाँ पर हमें एक ग्रेडियंट देंगे। तो यहाँ पर जो ग्रेडियंट है वो तुम लोग को मैं दिखा देता हूँ एक सेकेंड। इस तरीके का ग्रेडियंट है, तुम लोग इसको खुद भी बना सकते हो, स्क्रीनशॉट ले लो। अब इसके बाद तुम लोग को क्या करना है कि तुम लोग को फेड पे जाना है एंड में और जो है सेकंड लास्ट ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है और थोड़ा सा इस तरीके से इसको बड़ा करना है और इसके सर पर रख लेना है। इसके बाद जो है इसकी ओपेसिटी तुम लोग 29 से 37 के आसपास रख सकते हो। तो मैंने अभी 37 रखी है, लेकिन मैं रिकमेंड करूँगा तुम 29 ही रखो। इसके बाद तुम लोगों को क्या करना है कि तुम लोग को फिर से फ़ोटो लाइब्रेरी में आ जाना है और अपना टेक्स्ट ले लेना है जो हमने PixelLab के अंदर बनाया। अब यहाँ पे देख सकते हो डायनामो गेमिंग इज़ लाइव हमने जो टेक्स्ट बनाया था। अब यहाँ पे जो स्टेप मैं तुम लोग को बताने वाला हूँ उसको थोड़ा गौर से देखना। तो सबसे पहले तो हम इसकी अलग अलग लेयर्स बना लेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले लेयर्स बना लेते हैं, लेयर फ्रॉम सिलेक्शन, नीचे वाली लेयर में जाके क्लियर। तो यहाँ पे सबसे अब यहाँ पर हम ग्रेडियंट ऐड करेंगे। तो सबसे पहले सेलेक्ट पिक्सल्स करते हैं।
यहाँ पे सेलेक्ट पिक्सल्स और ग्रेडियंट ऐड कर देते हैं। तो I guess यहाँ पे सही नहीं लग रहा है ग्रेडियंट, क्योंकि तुम लोग देख सकते हो सिर्फ डायनामो पे बहुत ज़्यादा ब्राइट हो चुका है, तो इसलिए हम इसकी भी एक अलग लेयर ही बना लेते हैं इस लाइफ की। तो यहाँ पे इसको भी लेयर फ्रॉम सिलेक्शन और नीचे वाली लेयर में जाके क्लियर। अब यहाँ पर तुम लोग को डायनामो या इज़ लाइफ पे जिस पे भी ग्रेडियंट देना है, तो सबसे पहले हम इज़ लाइफ के सेलेक्ट पिक्सल्स करेंगे, फिर ग्रेडियंट देंगे। तो ग्रेडियंट वही वाला है। अब यहाँ पे तुम लोग को क्या करना है कि तुम लोग को फिर से सेलेक्ट पिक्सल्स करने हैं और फिर तुम लोग को एक सेकेंड में ग्रेडियंट सही कर लूँ। अब यहाँ पे सबसे पहले तुम लोग को सेलेक्ट पिक्सल्स करने हैं और उसके बाद क्या करना है कि तुम लोग को इन्वर्स पर क्लिक कर देना है। इन्वर्स पर जैसे ही तुम लोग क्लिक करोगे तुम लोग को एम्प्टी लेयर लेनी है, फिल स्ट्रोक कर देना है और कोई रैंडम कलर ले लेना है, वो मैटर नहीं करता। फिर ग्लो देना है, जो तुम्हारा टेक्स्ट का कलर हो वही ग्लो दो और फिर नीचे वाली लेयर में जाके सेलेक्ट पिक्सल्स, ऊपर वाली लेयर में जाके एक्सट्रैक्ट। तो यहाँ पे होगा ये कि देख सकते हो ये थोड़ा सा ग्लो ले आएगा तुम्हारे थंबनेल में। इसको मर्ज डाउन कर देना है सिंपली और फिर जो है डायनामो और गेमिंग सबके साथ यही स्टेप्स करने हैं। इसको दो ड्रॉप शेडो दे दो क्योंकि ये थोड़ा सा छोटा है, इसको हम जो अपने थंबनेल में छोटा दिखाएंगे इसलिए ये विजिबल हो, इसलिए दो ड्रॉप शेडो दे दो। अब यहाँ पर डायनामो और गेमिंग दोनों के साथ तुम लोग को सेम स्टेप्स करने हैं, तो यहाँ पर उसके साथ भी हम कर लेते हैं सबसे पहले। <clears throat> तो यहाँ पे गेमिंग पे मैं दे देता हूँ सबसे पहले ग्लो। तो यहाँ पे इसके अंदर जो ग्रेडियंट मैं यूज़ कर रहा हूँ मैं भी तुम लोग को दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले इसके सेलेक्ट पिक्सल्स कर लेने हैं, यहाँ पे गलती से डायनामो के हो गए। तो यहाँ पे सेलेक्ट पिक्सल्स करने हैं, फिर ग्रेडियंट दे देना है और जो ग्रेडियंट मैं यूज़ कर रहा हूँ वो ये वाला है, तो तुम लोग इसको खुद भी बना सकते हो। अब यहाँ पे पहले मैं इसको एडजस्ट कर लूँ सही से, एक सेकेंड मुझे इसको सही से एडजस्ट करना पड़ेगा, एक सेकेंड। तो यहाँ पर यहाँ पे इसको एडजस्ट कर लेते हैं। यहाँ पे ये हो चुका है बिल्कुल परफेक्ट। अब तुम लोग को इसके साथ सेम स्टेप करना है, पहले जाके इसको इन्वर्स कर देना है। इन्वर्स के बाद एम्प्टी लेयर ले लेनी है और एम्प्टी लेयर लेने के बाद वही फिल स्ट्रोक करना है और ग्लो देना है। तो मैं इसको जल्दी से कर लेता हूँ ग्लो व्लो। तो इसके अंदर तुम लोग को वाइट कलर का ग्लो दे देना है, क्योंकि मैंने अभी बोला था जो टेक्स्ट का कलर हो वही वाला ग्लो दो, लेकिन इसमें मैं वाइट कलर का दे रहा हूँ ये, और क्योंकि ये वाइट का मिक्सचर ही है एक तरीके से। और सेम स्टेप करना है डायनामो के साथ। अब यहाँ पे मैंने डायनामो पे भी ग्लो दे दिया है और अब यहाँ पर बारी आती है ड्रॉप शेडो की। तो इन दोनों को जो है डायनामो और गेमिंग, क्योंकि हम इसको बहुत बड़ा करके लिखेंगे, मतलब प्लेस करेंगे, तो इसलिए इसकी एक एक ड्रॉप शेडो दे दो। अब यहाँ पे इसको सबसे पहले टिल्ट कर लेना है और सेट कर लेना है। तो मैं इसको सेट कर लेता हूँ। स्नैप टूल हमेशा बंद रखो क्योंकि वो हमेशा तुम्हारा काम ख़राब कर देगा।
यहाँ पे ये हो गया गेमिंग, और इसको थोड़ा सा मतलब वो करना पड़ेगा टिल्ट, और इसको तुम लोग को बहुत ध्यान से टेक्स्ट की प्लेसमेंट करनी है, क्योंकि तुम्हारे थंबनेल में सिर्फ एक टेक्स्ट ही है जो लोग देखते हैं, उसके बाद बैकग्राउंड देखा जाता है। तो हमेशा जो है टेक्स्ट बहुत अच्छे से प्लेस करो। यहाँ पे इसको सही से कर लेते हैं, पिक्सल नच करके इसको और ट्रांसफॉर्म कर लेते हैं। और हाँ, जो भी तुम्हारा डायनामो है उसके नीचे गेमिंग की लेयर ले आओ। और यहाँ पे इस लाइफ के साथ भी यही करेंगे हम लोग, पिक्सल नच करके हम सब सेट कर लेते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा मैं इसको और टिल्ट कर दूँगा ताकि ये थोड़ा परफेक्ट लगे। अब यहाँ पे तुम लोग देख सकते हो तुम्हारा थंबनेल रेडी है। अब तुम लोग को सबसे पहले इसको मर्ज डाउन करना है, मर्ज डाउन कर देना है और उसके बाद आ जाना है अडोबी लाइटरूम में। अब अडोबी लाइटरूम में आने से पहले तुम लोग को अपने जी आर्चिवर में आ जाना है और पहले जो तुम लोग को मेरा पैक मिलेगा डाउनलोड में जाके पैक मिल जाएगा, उसके अंदर एक फ़ाइल होगी प्रीसेट एक्स एम पी नाम की, तो यहाँ पे उस पर लॉन्ग प्रेस करके उसको कॉपी कर लेना है। तो इसको कॉपी करने के बाद तुम लोग को क्या करना है कि तुम लोग को जो है सबसे ऊपर जाना है, टू डॉट्स पे क्लिक करना है, फिर एंड्रॉयड पे डेटा, फिर अडोबी लाइटरूम, फिर कारसोल डॉक्यूमेंट ज़ीरो ज़ीरो और प्रोफाइल सेटिंग्स, यूज़र स्टाइल्स और पेस्ट कर देना है। इसके बाद आ जाना है अपने अडोबी लाइटरूम में, जो कि तुम्हारे थंबनेल को बहुत औसम कर देता है। तो यहाँ पे आप कलर करेक्शन की बारी है, तो सबसे पहले अपनी इमेज को इंपोर्ट कर लो। इंपोर्ट करने के बाद यहाँ पे उसको सेलेक्ट करो और तुम लोग को यहाँ पे प्रीसेट्स दिख रहे होंगे ये वाले, इस पर क्लिक करना है। तो तुम लोग को ये वाला इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो तुम लोग को क्या करना है, तुम लोग को ये कलर लिखा हुआ है इस पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पे कलर है जो इस पर ऐसे क्लिक करोगे तो ये यूज़र प्रीसेट्स नीचे आ रहा होगा, इस पर क्लिक करना है। तो तुमने फाइल इंपोर्ट की होगी वो आ जाएगी और तुम लोग देख सकते हो कितना ज़्यादा बढ़िया हो चुका है तुम्हारा थंबनेल, मतलब पूरा थंबनेल ही बदल दिया। अभी क्या लग रहा था और ये देखो बिफोर आफ्टर, तो मतलब पहले कैसे लग रहा था और अब देखो भाई साहब इतना ज़्यादा ओपी लग रहा है। तो बस यार आज की वीडियो के लिए इतना ही। होपफुली तुम लोग को ये वीडियो पसंद आई हो। मैं होपफुली कोशिश करूँगा कि नेक्स्ट ट्यूटोरियल जल्दी लाऊं, क्योंकि मैं काफ़ी टाइम से अपलोड नहीं कर रहा था। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो। तब तक के लिए गुड बाय।